हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सभी? चलिए इस वीडियो में हम समझेंगे Class 8 की worksheet number 26, जो कि 26 October 2021 की worksheet है और आज का सब्जेक्ट है Science. और आज जो हम टॉपिक पढ़ने वाले हैं वो है Light. तो चलिए स्टार्ट करते हैं। Today we will learn about the laws of reflection of light and image formed by a plane mirror. तो चलिए सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं इस worksheet को हमारे पहले टॉपिक से, जो कि है laws of reflection of light. तो, अ, Light के रिफ्लेक्शन के टू लॉज होते हैं। First law of reflection is during reflection of the light the angle of incidence is always equal to the angle of reflection. यानी ये है एंगल ऑफ इंसिडेंस और ये है एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन, हमेशा ये दोनों इक्वल ही होते हैं, ठीक है। सेकेंड लॉ है, second law of reflection, the incident ray, the normal at the point of incidence and the reflected ray all lie in the same plane. देखो ये है इंसिडेंट रे, ये है नॉर्मल, ठीक है, ये है इंसिडेंट पॉइंट और ये है रिफ्लेक्टेड रे। ये चारों चीज़ें एक ही प्लेन में होती हैं, ठीक है, एक ही सरफेस पे होती हैं, अलग-अलग सरफेस पे नहीं हो सकती हैं, ठीक है। तो ये दो हैं लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन। चलो नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है image formed by plane mirror. Plane mirror वो मिरर होता है जिसमें हम रेगुलर अपनी इमेजेस देखते हैं, जो हमारे घरों में होता है। तो अब हम समझेंगे कि इस प्लेन, अ, मिरर में इमेज कैसे फॉर्म होती है। Let's understand it by an activity. हमें दो मटेरियल चाहिए, एक है प्लेन मिरर और दूसरा है टॉर्च। यहाँ पे हम प्लेन मिरर, प्लेन मिरर रखेंगे, ठीक है। इसका मतलब है इसकी ये वाली साइड इसकी पेंटेड है। और यहाँ पे हमने एक टॉर्च रखा। टॉर्च Light का सोर्स होता है, तो यहाँ से Light निकलेगी। तो एक Light का जो रे है वो इस तरीके से है O A, and second ray जाएगी यहाँ पे ओ सी, ठीक है। अब क्योंकि यहाँ पे देखो दो रेज हैं तो दो नॉर्मल भी बनेंगे। इस रे के लिए यहाँ पे नॉर्मल बनेगा और इस वाली रे के लिए यहाँ पे नॉर्मल बनेगा, ठीक है। तो ये तो है इंसिडेंट रे। जब ये रिफ्लेक्ट करेंगी तो यहाँ से रिफ्लेक्शन के बाद यहाँ चली जाएगी और यहाँ से रिफ्लेक्शन के बाद ये Light यहाँ जाएगी। पर जब यहाँ पे हमारी आँखें हैं या हम हैं तो यहाँ से हम देखेंगे तो हमें ये नहीं लगेगा कि Light ये इस तरीके से बेंट होकर आ रही है। हमें ये ऐसा लगेगा कि ये Light कहाँ से आई है, ये Light यहाँ से बिल्कुल स्ट्रेट कहीं इस पॉइंट पे आई है। कैसे? इसको हम आगे बढ़ाएँगे और इसको भी आगे बढ़ाएँगे, जहाँ पे मीट करेंगे उसका हम नाम दे देंगे ओ डैश, ठीक है। और हमारी आँखों को ऐसा लगेगा कि जो भी वो ऑब्जेक्ट यहाँ पे रखा हुआ है, ऐसा लगेगा कि वो ऑब्जेक्ट यहाँ पे रखा हुआ है और यहाँ से Light आकर हमारी आँखों में आ रही है, ठीक है।
ऐसा हमें लगेगा, एक्चुअल में कुछ नहीं होगा क्योंकि मिरर के दूसरी साइड तो कोई भी चीज़ है ही नहीं, ठीक है। पर क्योंकि हमारी आँखों को ऐसा लगेगा, इसका मतलब यहाँ पे जो कोई भी चीज़ रखी है उसकी इमेज यहाँ पे फॉर्म हो जाएगी। और यही होता है हमारी प्लेन मिरर में, जब हम खुद को प्लेन मिरर के सामने रखते हैं और वहाँ पे अपनी इमेज को देखते हैं, ठीक है। अब क्योंकि वहाँ पे एक्चुअल कोई चीज़ तो रखी नहीं है, वो इमेज बस हमें लग रहा है कि वो इमेज है, तो इस तरीके की इमेज को कहते हैं वर्चुअल इमेज, ठीक है। अब कुछ क्वेश्चंस हैं जिनके हमें आंसर लिखने हैं। Question number one, state the laws of reflection of light, यानी Light के रिफ्लेक्शन के हमें जो दो लॉज हैं उसको लिखना है। तो आप ये दो लॉ लिखेंगे, first law of reflection of light and second law of reflection. तो यहाँ से लेकर यहाँ तक ये आ जाएगा क्वेश्चन नंबर वन का आंसर, ठीक है। क्वेश्चन नंबर वन कंप्लीट। अब हम देखते हैं question number two. Question number two में हमसे पूछा है during reflection of light if the angle of incidence is 60 degree what will be the angle of reflection. तो हम जानते हैं angle of incidence and angle of reflection हमेशा इक्वल होते हैं, तो हम यहाँ पे लिखेंगे angle of reflection, angle of reflection is equals to angle of incidence, angle of incidence. पहले आप ये लाइन लिखेंगे, ठीक है, उसके बाद फिर आप लिखेंगे again angle of reflection, angle of reflection is equals to, तो आप यहाँ पे लिखेंगे 60 डिग्री, ठीक है। तो question number one and two complete हो गया। अब हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री, जिसमें हमें पूछा हुआ है how images are formed in a plane mirror explain. तो हमें ये बताना है कि प्लेन मिरर में इमेज कैसे फॉर्म होती है। चलिए इसका आंसर लिख लेते हैं। थर्ड क्वेश्चन का आप आंसर लिखेंगे, light from the object arrive to the plane mirror and each beam is reflected by the mirror and ray appear to meet at the back of the mirror and virtual image will be formed. ठीक है, इसके बाद हमें एक क्वेश्चन और सॉल्व करना है जो कि क्वेश्चन नंबर फोर। तो चलिए पहले क्वेश्चन नंबर फोर को पढ़ लेते हैं। तो देखिए फोर्थ क्वेश्चन है, an incident ray makes a angle of, यहाँ पे एन आएगा, an angle of thirty degree with the surface on which it fall. यहाँ पे थर्टी डिग्री का एंगल है सरफेस के साथ, ठीक है। What will be its angle of incidence and angle of reflection. चलिए इसका आंसर देखते हैं। तो बच्चों देखो ये है सरफेस और यहाँ पे क्वेश्चन में कह रखा था कि जो एंगल फॉर्म हो रहा है वो सरफेस के साथ फॉर्म हो रहा है, तो ये वाला एंगल है थर्टी डिग्री। तो एंगल ऑफ इंसिडेंस कैसे निकलेगा? एंगल ऑफ इंसिडेंट निकलता है नाइन्टी डिग्री माइनस में ये जो सरफेस के साथ एंगल बन रहा है, तो एंगल ऑफ इंसिडेंट आ गया सिक्सटी डिग्री। तो angle of reflection, angle of reflection के क्योंकि इक्वल होता है तो वो भी सिक्सटी डिग्री आ जाएगा और आप रीजन लिख देंगे angle of incidence is equals to angle of reflection, ठीक है।
और इस तरीके से ये दोनों ही एंगल की वैल्यू आ जाएगी सिक्स सिक्सटी डिग्री, ठीक है। तो ये थी आज की हमारी Science की worksheet एंड I hope आपको ये worksheet बहुत अच्छे से क्लियर हो चुकी होगी। इन केस आपको कोई डाउट है इस वीडियो के बारे में, आप कोई फीडबैक देना चाहते हैं तो कमेंट सेक्शन में जाके आप बता सकते हैं। एंड अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इसको ज़रूर लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Thank you.